आपका चाहने वाला मरने के बाद अलग बॉड़ी में फिर से आपके पास वापस आ जाए तो फिर क्या होगा? क्या आप उसे पहचानबाओगे? इसे एक इंटरस्टिंग सब्जेक के साथ आज की मूवी एडिक्टेरी 2002 की एक मिस्ट्री थिलर मूवी आती है यह कोरेन मूव और अपने छोटे बेदर के पास जाता है जिसका नाम होता है देजीन देजीन स्पोर्ट्स कार्ड ठीक कर रहाता है यह उसे कहता है कि मुझे लगा था कि आरवी में जाकर आने के बाद तुम बदल जाओगे पर अभी भी तुम खिलोनों के साथ ही खेल रहे हो होजीन को अ अने मालों ऐसे नहीं होता नेकसिन में हमें इनसु दिखाई जाती है यह बड़े ब्रदर की वाइफ है यह स्टेज शो के लिए साउंड मेगरा मैनेज करती है होजीन जो होता है वो घर पर ही रहता है वो घर में खाला वेगरा सबका खैल रख लेता है उसकी वाइब जलती ही उसका जो फेवरेट सोंग होता है वो लगाता है उसे समझ में आता कि आज हो क्या रहा है घर आनी के बाद उसके लिए बहुत सारा खाना उसने पकाया होता है इंसु सोचने लग जाती है कि आज इसा क्या स्पेचल है आज तुश का बड़े भी नहीं है और होजीन का भी बड़े नहीं है, होजीन फिर उसे कहता है कि आज हमारी अनिवसरी है इसे बहुत ही गिल्टी मेंसुस होता है क्योंकि इसे याद नहीं होता, होजीन उसे एक नेकलेज देता है, इनसु कहती है कि मेरे फादर का गिफ्ट था, यह बहुत ही प्रेशियस यह फिर डिसाइड करते है, कि आज दोनों इंटिमेट होने वाले है यह एक मोमेंट शेरी करने वाले होते है तब इस देजीन वहाँ आ जाता है देजीन के साथ फिर यह सब बेठे हुए होते है जब होजीन दो मिनिट के लिए वहाँ से चला जाता है तो इन्सु देजीन से भूछती है कि तुम्हारी कोई गर्रफ्रेंड नहीं है कि तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी गर्रफ्रेंड होनी चाहिए देजीन क requisite है, मैं जैसा भी हो खोशू इन्सु कहती है, कि तो हमेशे आपने कार से खेलते रहते हो मुझे समझ में नहाता कि तुम्हारे माइड में चलता कहा रहता है बहुत रात हो जाती है तो इंसु सोने के लिए चली जाती है होजीन देजीन को कहता है कि तुम्हारे आज कान बन रखना देजीन भी इस पर रहसता है रात में इंसू और होजीन दोनों बेड़ पे होते है वों intimate होने वाले होते है पर होजीन को बहुत ही hiccups आ रहे होते है ये फिर अपना plan cancel कर देते है होजीन का exhibition होने वाला होता है होजीन एक बहुत ही बड़ा artist होता है reporter ऐसे क्या बोलेगा वो इसके practice कर रहाता है देजीन उसे help करता है देजीन उसे कहता है कि artist की तरह बोलो इसे pause लेकर लेकर बोलो होजीन जब एक कर देता है तो देजीन कहता है कि तुम से नहीं हो पाएगा ये दोनों फिर यही हज देते हैं ये दोनों brothers एक दूसरे से बहुत प्यार करते है होजीन देजीन को अपनी कार तक छोड़ने के लिए आता है देजीन के कार में उसने एक fish लगा होता है उससे कहता है कि ये जो fish है ये good luck के लिए है ये तुमें किसी भी चीज से बचा कर रखेगा जब देजीन घर से चला जाता है तो इन्सू और होजीन दोनों घर पर अकिली होते है ये दोनों फिर टेबल पर ही intimate हो जाते है ये टेबल unstable होता है तो टेबल किनी जे वो coin लगाता है अपने action में हम दिखता है कि देजीन अपने कार चलाने के practice कर रहा है वो इतने fast कार जलाता है तो कार का engine भी गरम हो जाता है उसे अपना work बहुत ही पसना आता है इन्सू जब का अपने काम बार पोचती है तो उसे होजीन ने लेटर भेज़ जाओ होता है एक दूसरे को हमेशा लेटर भेज़ते है तीन साल इनके शादू को हो चुके है फिर भी एक दूसरे को लेटर भेज़ते है ये देखकर इसकी कलिक उससे पूछती है कि ऐसा कैसे है सब लोगों को इनका love बहुत ही अजीब लगता है रात में भी इनसू होजीन के लिए लेटर लिखते लिखते ही सो जाती है होजीन भी जब इसका लेटर बढ़ता है तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है होजीन जो होता है इसे gardening का भी शोक होता है वो अपने flowers को पानी दे रहा होता है तब वहाँ इनसू आती है उसका जो necklace होता है वो फिर से तूट गया होता है होजीन को बोल रही होती है कि लिख इस necklace को फिर से सुधार दो यहाँ देजीन की एक friend आती है यह जो देजीन की friend होती है यह उसे बहुत ही पसंद करती है देजीन की friend जब इन English देखती है तो कहती है कि बहुत ही pretty है इनसू कहती है कि मेरे father ने बनवाय था वर्ल में इसकी तरह और कोई भी नहीं है इस दिन को आप याद रखना last में important है नेक्स दिन आता है और यह दिन देजीन की जो race होने वाली होती उसका होता है यह होजीन अपना जो सब काम होता है exhibition के लिए उसे जो सब art complete करना होता है यह सब वो complete कर लेता है वो आज देजीन के race देखने के लिए जाने वाला होता है देजीन की friend उसे कहती है कि तुम्हारा brother तुम्हें oppose करता है तुम race करते हो दूसे अच्छा नहीं लगता तो क्यों तुम race करते हो देजीन केता है कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है यह मेरा passion है मैं इसके बिना जी नहीं सकता देजीन के race स्टार्ट हो जाती है और होजीन उस race के लिए late हो जाता है वो taxi driver के बास जाता है और उसे कहता है कि बहुत ही late हो चुका हो उसे जल से जल वहाँ छोडने के लिए उसे बोलता है यह taxi driver बहुत ही fast गाड़ी चला रहा होता है हो जिन डर रहा होता है तो taxi driver कहता है कि 10 साल से मैं taxi चला रहा हूँ कभी भी मेरा कोई भी accident नहीं हुआ है देजिन की race start होती है और जब वो race में होता है तब उसे tire जरा खराब लगता है यह वो change करता है पर इसी वज़े से उसका time चोता है वो थोड़ा सा खराब हो जाता है वो बहुत ही तेज गाड़ी चला रहा होता है race track पर एक accident हो जाता है उसे उसकी team message देती है कि वहाँ से वो सही से चला है पर उसे यह सुना है नहीं देता उसके आगे एक गाड़ी आ जाती है और इसका accident हो जाता है होजिन भी taxi से जब आ रहा था तो taxi बहुत ही fast चल रही थी रस्ते पर इस taxi का भी accident हो जाता है इन दोनों brothers का एकी time पर accident हो जाता है इसके बाद हमें देजिन दिखाया जाता है यह hospital bed पर होता है और यह unconscious होता है तो doctors बात करते हैं हमें देखते हैं यह कहरे होते हैं कितना आजीब world है दोनों brothers का एकी साथ accident हो चुका था इसरा disturb होता है अब यह conscious में आ चुका है तो doctors बहुत सारी test हो गरा इसकी करवाते हैं इनसु फिर इसे घर लेकर आती है यह कहती है कि तुम बजगे यह भी एक महरबानी है अब नेक्सिन में हो दीखता है कि देजिन होजिन की जो garden थी उसके पास आ चुका है जो flowers थे हो मुर्जा चुके है इसे हो देख रहा है इनसु वो शौक में ऐसा उसे लगता है उसके रूम में उसे छोड़ कर देती है देजिन दिन रात वहाँ सोता रहता है नेक्स दिन सुबा जब आती है तो होजिन के garden में पानी लगा रहा होता है नेक्स दिन जब आते है तो होजिन के brush से देजिन ने brush क्या होता है होजिन हमेशा brush करकर इनसु के लिए वो brush रख देता था इनसु के देखकर बहुत अजीब लगता है इसके बाद हम देखते है कि होजीन का जो आर्ट था वो अब देजीन कर रहा है उस पर वो वोग करना स्टार्ट कर देता है देजीन के जो अच्छी फ्रेंड थी वो अब उसे मिलने के लिए आई हुई है उसे कहीती है कि तुम होस्पिटल में थे और मेरे बहुत ही हालत खराफ हो चुकी थी जब तुमारी कार देशने सो गई थी उसे स्क्रैब करने के लिए में गई थी वो स्क्रैब होता हुआ देखकर बहुत ही मुझे अच्छा लगा देजीन अपने कार से बैर करता है तो उस कार से वो जेलस होती है इसी वज़े से उसे उस कार को स्क्राइब होता देख कर बहुत ही खुशी हुई होती है देजिन सिगरेट पीता था पर एक्सिडन हो जाने के बाद अब वो सिगरेट नहीं पी रहा उसकी फ्रेंड उसे कहती है कि तुम तो बहुत ही हेवी स्मोकर थे रात में हम देखते है कि देजिन की फ्रेंड उसके घर पर ही होती है बहुत जब इनसु आती ही तो देखती है कि देजिन अब कुक कर रहा है देजिन कभी भी कुक नहीं करता था होजिन जिस तरह से अच्छी सबजिया वगरा काटता था उसी तरह से सबजिया काट रहा है इंसु के जो फेवरेट फ्लावर्स होते है वो भी उसने लाय हुए होते है रात में हमें दिखता है कि देजिन उसके वर्क स्पेस में है और रो रहा है अब इनसु को लगता है कि देजिन देजिन ही ही नहीं होजिन की सोल उसमें चली गई है अब इनसु को लगता है कि उसका हजबन जो कोमा में है वो वहाँ नहीं है देजिन में वो घुश चुका है अब यह सब हो क्या रहा है इसका सेंस बनाने के लिए देजिन को डॉक्टर के पास लेकर आती है डॉक्टर्स देजिन के सब सिम्टन्स वेकराज पूछते है इंसु को बताते हैं कि इंसु को बताते हैं कि उसे अपने ब्रेदर जाने के बाद सदमा लग चुका है वो डिप्रेशन में है और इसी वज़े से यह सब हो सकता है डॉक्टरों से बोलता है कि देजीन का जो अग सबकॉंशेस है इसे लगता है कि वो होजीन ही है डॉक्टर इंसो को सरा देता है अगर सही तरीके से तुमें इन्फोर्मेशन निकालनी है तो तुम देजीन को हिपनेटाइस करो वो इसके सबकॉंशेस में क्या है यह तुमें पचा जलेगा रात में जब एक घर आते है तो देजीन फरनीचर पे काम करने लग जाता है वो करते करते ही उसे चोट आ जाती है यहाँ पर देजीन की फ्रेंड भी होती है वो अब सोच रही होती है क्या है सच्मुज में पॉसिबल है रात में जब यह सोई होए होती है, तो देजीन वहाँ आता है, उसका डौर खड़कड़ाता है उसे कहता है, कि डौर ओपन करो, मैं कुछ करने नहीं वाला देजीन कहता है, यह बहुत ही सोरी हूँ, पर मैं मेरे ब्रदर की रूम में नहीं रह सकता वो होजीन है इस तरह से वो बात कर रहाता है मैं अगर वहाँ सोया तो मैं कभी भी नहीं जागूंगा ऐसा मुझे लगता है यह फिर इंसु के रूम में ही सोजाता है इंसु वहाँ से जा रहे हुथी है तो उसे कहती है कि प्लीज यही सोजाओ मैं बहुत डरा हुआ हूँ उसे कहती है कि देजीन के साथ रहना यह मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है मैं हमेशा उसमें होजीन ही डूनती रहती हूँ और कभी-कभी मुझे वो दिख भी जाता है मैं बहुत ही कन्फियोज हूँ देजीन की फ्रेंड कहती है कि तुम उसे मुझे पर छोड़ दो मैं जरा उसके साथ टाइम स्पेंट करती हूँ इसके बाद वो फिर से पहले जैसा हो जाएगा यह फिर देजीन के पास आती है उसे कहती है कि तुम मेरे साथ मेरे फादर के फार्म में काम कर सकते हो तुमने मुझे कहा था कि तुम जब वार में थे तुम बहुत ही अच्छा लगता था अगर तुम फार्म में काम करोगे तुम फिर से अच्छा लगेगा देजिन केता है कि मैं क्यों कहीं जाओंगा ये तुम मेरा ही घर है देजिन की फ्रेंड केती है कि इंसु ऐसा चाहती है कि तुम चले जाओ कि तुम इंसु के लिए ये सब करो होजिन को कॉमा में रहे कर एक साल हो चुका है यह उसके लिए बहुत है देजिन को अब तक मालूम है नहीं होता कि होजिन कोमा में है उसे लगता है कि हो मही चुका है यह फिर उसे देखने के लिए जाता है उसके बाद रात में हमें दिखता है कि देजिन घर पर है वो जब अपनी शेकल काच में देख रहा था तो जाला जाओंगा मैं देजिन की तरह ही जिऊंगा ये फिर अपने फ्रेंड के साथ उसके फाम में आता हुआ में दिखता है इंसु होजिन जो कौमा में है उसे मिलने के लिए आती है वो उसे कहती है कि तुम तो कभी भी लेजी नहीं थे इनने वक्त तक तुम अब क्यों सो र पाती है जब देजिन फाम पर काम कर रहा होता है तो देजिन की फ्रेंड उसे अनयो करती रहती है उसके साथ बेट कर बात कर रही होती है तो देजिन उसे कहता है कि अगर तुमें लगता है कि मैं सही सहा काम कर पाओ तो प्लीज मुझे बात मत करो उ उसकी फ्रेंड उसे ब देजन कहता है कि मैं सौरी हुँ पर मुझे वापस आना ही था फिर तुम्हारे बिना रह नहीं सकता था। इन सु के बाद कहती है कि इसके जो लोग होते हैं उनMेंसे कोई अगर मर जाता है तो पास दिन उसके बारे मों बात करते हैं इसके बाद उस आदमे के बारे मों कभी भी बात नहीं करते यह वो बैड लग समझते हैं हमें भी होजिन के बारे में ऐसा ही करना चाहिए वो फिर होजिन की यादे बोलना स्टार्ट कर देती है वो कहीती है कि एक साल बहुत ही पारिश पड़ी थी होजिन के घर पर हम जब गए थे तो उसमें बहुत सारा पानी भर चुका था हम दोनोंने मिलकर वो सब पानी निकाला था जब तुम आरे में चले गए थे जब तुम घर से दूर चले गए थे तुमारे टूशन फीस के लिए होजिन एक फैक्टरे में काम करता था मैं एक दिन उससे देखनी के लिए गई थी और उससे देखकर मुझे बहुत ही दुख हुआ था अब देजिन कहता है कि मुझे याद है जब तुम मुझे देखनी के लिए आई थी तुमने पिली डेस पहनी थी जब तुम वहाँ से जा रही थी तब मैंने तुम्हें वहाँ देखा था मैंने तुम्हें रोका नहीं क्योंकि तुम्हें अगर मैंने पैचान लिया होता तो तुम बहुत ही अफसेट हो जाती क्राइसिस के वक्त तुमने मुझे हेल्प किया था मैं तुम्हें कैसे छोड़ कर चला जा सकता था हम दोनों जो है ये एक ही person है क्या तुम्हें इसे देखनी पा रही हो मुझे उस accident में मर जाना चाहिए था और कभी वापस नहीं आना चाहिए था पर मैं कर नहीं पाया मुझे तुम्हारे लिए वापस तो आना ही था मैं जितना तुमसे प्यार करता हूँ उतना कोई भी तुमसे प्यार नहीं कर सकता इसी वज़े से मैं वापस आ चुका हूँ टेबल के नीचे इन दोनों कोईन रखे थे ये वो निकालता है और उसे देता है ये कहता है कि ये जो कॉइन है ये हम दोनों ने आज तक एक दूसरे से कितना प्यार किया है इसका है सिम्बॉल है ये दोनों फिर एक दूसरे को हग कर ले थे राद में एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जोके हैं हमें दिखता है इंसु अब इसे एक्साइब कर लेती है ये पार्क में जाते हैं शॉपिंग गरते हैं एक नॉर्मल सी लाइपस्टाल ले जीते हैं देजिन अपने आर्ट पर काम करता है और उसका भी एक्सिबिशन अब होने वाला होता है नेकसिन में हमें इंसु देजिन की फ्रेंड से बात करे हैं ये दिखता है उसे समझा रहे होती है कि देजिन ही होजिन है देजिन की फ्रेंड कहती है कि वो वैसे भी जैसे पहले था वो ऐसा नहीं रहा है अब देजिन जाहा है वहां में नहीं रह सकती है वो वो एक country छोड़कर बहार study करने के लिए जाने वाली होती है last बार देजीन से मिलने के लिए वाती है देजीन उसे पुछता है कि क्यों तुम बहार जा रहे हो क्या मेरी वज़े से जा रहे हो उसे पुछता है कि कब तुम वापस आओगी ये कहिती कि मेरा वेट करने के लिए देजीन या नहीं है तुम्हें क्यों वापस आओँगी वो बोलती है कि क्या मैं तुम्हें देजीन समझ कर कुछ बोल सकती हूँ वो फिर उसे rotten bastard कहती है उसके बाद उसे wish करती है कि उसकी life बहुत ही अच्छी जाए उसे वो एक hug मांगती है वो बोलती है कि तुम कैसे भी मुझे hug दे सकते हो देजीन या होजीन मुझे कुछ भी फरक नहीं पड़ता देजीन फिर उसे एक bomb hug देता है ये कहती कि तुम देजीन नहीं हो देजीन कभी भी इस तरह से मुझे hug नहीं करता था इसके बाद देजीन को एक call आजाता है इसका exhibition होने वाल है तो इसका एक call होता है अब नेक सेने हमें दिखता है कि इन्सू को डॉक्टर नहीं बुलवाया है डॉक्टर से खहते हैं कि तुम्हारा जो husband है यह non-responsive है वो branded हो चुगा है वो अंदर से मर रहा है तो इसी वज़े से उसका life support उन्हें निकाल लेना चाहिए यह उसे वो suggest करते हैं इन्सू और देजीन फिर डिसार करते हैं कि होजीन का life support उन्हें निकाल देना चाहिए अब थोड़ा टाइम दूजर चुका है अब मैं दिखता है कि इन्सू देजीन के बच्चे से pregnant है देजीन का एक art exhibition चल रहा होता है यह दोनों अब बहुत ही एक दूसरे का साथ खुश है इन्सू जब घर पर होती है तो उसे एक parcel आता है यह parcel जो होता है यह देजीन के लिए होता है इसलिए में return कर रही हूँ मैं कभी भी तुम्हारा जो यह sick love है यह समझने पाऊंगे मैं hope करती हूँ कि कभी ना कभी मैं तुम्हें भोल चाऊंगे अब देजीन के friend को होजीन के पास जो necklace था वो कैसे मिला है यह हमें दिखता है जब इनसु ने होजीन को necklace दिया था तो यह necklace उसने एक bottle में छीपा कर दिया था जब देजीन की friend लास्ट बार उसे मिलने के लिए आई तो यह necklace उसे मिल गया था देजीन को इस necklace के बारे में पता ही नहीं था यही necklace उसने लोटाया है वो देजीन को indirect ले कह रहे हो थी कि उसे पता है कि वो होजीन नहीं है वो सब pretend कर रहा है और जो इनसु को लव करता है उसे समझ में नहीं आ रहा अब इनसु डिस्टब हो जाती है वो देजीन की सब चीसे देखने लग जाती है यहाँ देजीन की रूम में उसे एक secret vault मिल जाता है यह वो चेक करती है तो उसके बहुत सारे फोटोस भा होती है इनसु के फादर ने उसका necklace जिस प्रांट से बनवाया था उसने वो बहुत सारे लाकर रखे हो गते है इसके पास वो है तो यह कभी भी यह necklace बनवा सकता है यह बहुत ही rare होता है पर फिर भी इसने वो इकटा करकर रखे होते है अब हमें देजीन की खानी समझ में आती है देजीन एक दिन जब पार्क में था और फोटो ले रहा था तब ही उसे इनसु दिखी थी इनसु अपने bicycle से जा रही थी देजीन ने जो सब डायरी में लिखा है वो इनसु पढ़ रही होती है उसमें लिखा होता है कि जिस दिन मैंने इनसु को देखा तब यह magical था वो sunshine की थरा मेरी जिंदगी में आई थी मैंने जब उसे देखा तो मेरे अंदर जो सब sadness था वो एक की पल में पुरा मिट गया मैंसे किस तरह से explain कर सकता हो यह मुझे समझ में ने आ रहा इसी रात देजीन जब होजीन के साथ था तो होजीन अपनी girlfriend को उसे मिलवाने माला था जब होजीन ने इसी को introduce कराया तो देजीन का दिल तूट चुका था वो कहता है कि मुझे लगा कि पूरे वर्ल्ड ने मुझे abandon कर दिया है जब होजीन का wedding दे था तो देजीन ने कहा था कि मेरी brother की आशादी है उसके लिए मैं बहुत ही happy हो इस world में सबसे fortunate आदमी वो आज से बन जाएगा मैं भी खुश हो क्योंकि मैं इनसु को हमेशा मेरी पूरी life तक देख सकता हूँ होजीन मुझे सब कुछ बताता है उसे low letters लिखना नहीं आता तो उसके low letters में ही लिखता हूँ ये explain करता है कि उसे क्यों इनसु के बारे में सब कुछ बताता होजीन देजिन को सब कुछ बताता था इसी वज़े से देजिन को सब कुछ बताता देजिन ने दिखा होता है कि मैं lucky हूँ मैं उन दोनों के साथ ही रहता हूँ पर अभी तक मैं पागल नहीं हुआ हूँ जब इंसु यह सब पढ़ती है तो बहुत ही डिस्टर हो जाती है वही हो रोने लग जाती है वह बाहर आती है और सोचने लग जाती है मुवे के फर्स में हमने देखा था कि इंसु ने देजिन से पूछा था देजिन केता है कि कभी-कभी मुझे लगता है कि सब कुछ चीज़े मैं जे फेक देनी चाहिए पर मेरा जो वर्क है इसमें गुल मिल जाता हूँ पूरे लाइफ तक इसा ही चलता रहेगा ऐसा मुझे लगता है इंसु अक्यली बेटी होई होती है और उस अब कुछ सोच रही होती है वो देजिन की आर्ट गैलरी में फिर आ जाती है देजिन उसने जो सब आर्ट की होते है यह सब उसे दिखाता है देजिन उनकी अब जो फ्यूचर लाइफ है इसके लिए बहुत ही पॉजिटी होता है देजिन ने उसकी बेबी के लिए भी आर्ट बनवाय होता है देजिन अपने ब्रदर की अस्तिया भाह देता है वो अपने ब्रदर से बात कर रहाता है यह कहता है कि तुमने अपने आपको सैक्रफाइस कर दिया यानि कि मैं जी सको क्या तुम्हें पता है कि इंसु से मैंने पहले प्यार किया था मैंने उसे इतना प्यार किया था कि मैं तुम दोनों के लाइब से चला जाना चाता था इंसु को कभी यह मालूम नहीं था वो हमेशा तुम्हारे बारे में सोचते रहती थी मेरे ब्रदर तुम अब इस वर्ड में नहीं हूँ पर मरा हुआ असल में मैं ही हूँ मुझे अब तुमारे जैसे रहना पड़ता है मैं अब तुम बन चुका हूँ मैं जो सब चीजे करता था वो वो मैं कर नहीं पाऊंगा मैं हमेशा के लिए अब तुम बन जाऊंगा और इंसु मुझे ही पैयर करेगी इंसु मेरे पास तो होगी पर वो हमेशा तुमारे ही याद करती रहेगी वो अपने ब्रदर को कहता है कि कभी भी मुझे माफ ना करना योग एक एक का रोने लग जाता है यही मुवी एंड हो जाती है आपको एक वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी इसी मुवीज लेकर आते रहता हूँ विज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफिशन आइकों भी दमाना मत बुले यहीं कि आपको सब मुवीज मिलते रहे हम फिसे मिलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थांक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये